Welcome to YT RANNA CLASSES. आ जाइए देख, क्या देखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट का फर्स्ट नियम क्या था। जब क्या शब्द पहले आए तो हम क्या करेंगे, पहले सहायक क्रिया लिखेंगे, सहायक क्रिया लिखेंगे, फिर सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर वर्ब लिखेंगे, ऑब्जेक्ट लिखेंगे, फिर अदर वर्ड लिखेंगे। यहाँ पे कुछ Examples हमने लिखा है, उसको ट्रांसलेट करते हैं इस रूल के हिसाब से। देखिए, क्या सिपाही चोर को पकड़ता है। अब देखिए, जब क्या शब्द पहले आए, क्या शब्द पहले आए तो हम क्या लिखेंगे, कर्ता के हिसाब से ही क्या लिखेंगे, हम हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे। क्या सिपाही, सिपाही मतलब चोर, चोर मतलब क्या, थीफ। तब डज थीफ, डज थीफ, क्या सिपाही चोर को पकड़ता है, does policeman, does, does policeman catch the thief. क्या does policeman, policeman catch the thief. पहले हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड। अब देखिए, क्या आसमान में सितारे चमकते हैं, क्या आसमान में सितारे चमकते हैं, तो पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, सहायक क्रिया पहले लिखेंगे, क्योंकि क्या शुरू में आया है। तो आसमान में सितारे चमक रहे हैं, यहाँ पे ये आसमान क्या हो जाएगा, हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा। तो देखिए, हाँ सॉरी, सितारे, सितारे मतलब बहुवचन हो जाएगा यहाँ पे। क्या आसमान में सितारे चमकते हैं, तो इसका पहले क्या हो जाएगा, यहाँ पे सितारा क्या है, ये नाउन है, ये क्या है, नाउन है, तो हमारा क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा। तो इसके हिसाब से हम सहायक क्रिया लगाएंगे तो सितारे डू हो जाएगा, ये बहुवचन है, सितारे एक सारे हैं नहीं, बहुत सारे स्टार हैं। तो do stars, do stars shine, shine in the sky, in the sky, do stars shine in the sky. क्या, क्या मतलब क्या सहायक क्रिया, फिर उसके बाद यहाँ पे क्या आ गया हमारा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट आ गया, फिर चमकना, शाइन माने चमकना, ये हो गया। इन the sky आसमान में। अब देखिए, क्या कुछ लड़के नदी में नहाते हैं, कुछ लड़के मतलब सम बॉय, कुछ लड़के मतलब सम बॉयज, तभी हमारा क्या हो गया, प्लूरल हो गया। सिर्फ लड़का होता तो सिंगुलर रहता, प्लूरल हो गया तो do some boys, do some boys take the bath in the river, in the river. Do some boys, do हमारा क्या हो गया, सम बॉयज कुछ लड़के, टेक द बाथ नहाते हैं, इन द रिवर नदी में। पहले हम क्या लिखेंगे, helping verb plus subject plus verb plus other word, object या अदर वर्ड ना। ये हमारा क्या हो गया, ये क्या हो गया हमारा हेल्पिंग वर्ब हो गया, ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, ये हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो गया, ये हमारा इधर ऑब्जेक्ट बचा, ऑब्जेक्ट प्लस अदर वर्ड यहाँ पे लास्ट में हो जाता है। अब देखिए, क्या वे लोग स्कूल जाते हैं, क्या वे लोग, वे लोग मतलब बहुवचन, do they, do they go to school, do they go to school. Do subject हो, आ, हमारा हेल्पिंग वर्ब हो गया, दे सब्जेक्ट हो गया, गो, गो क्या हो गया हमारा वर्ब हो गया, स्कूल क्या हो गया हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। हमेशा जब कहीं पे जाएंगे और वहाँ पे थोड़ा देर रुकेंगे या दो चार घंटे के लिए, लिए जाएंगे, मतलब कहने का ये है कि कहीं पे भी आप जाते हैं और वहाँ पे रुकते हैं, तब वहाँ पे हमारा क्या लग जाएगा, बीच में टू लग जाएगा। अब देखिए, क्या मैं, क्या मैं, क्या मैं रोज़ पतंग छत पर उड़ाता हूँ, क्या मैं रोज़ छत, अ, पतंग छत पे उड़ाता हूँ। तो क्या मैं, क्या मैं के साथ डू लगेगा, क्योंकि ये क्या है, प्लूरल है, बहुवचन है, तो बहुवचन के साथ क्या लगेगा, डू आई उड़ाना, फ्लाई the kite पतंग को, ऑन the roof rose daily. Do subject हो गया, सॉरी do हेल्पिंग वर्ब हो गया, ये क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गया। आई हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, फ्लाई क्या हो गया, उड़ाना हो गया, काइट हमारा क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया, ऑन the roof क्या हो गया, ये हमारा अदर वर्ड हो गया। तो क्या मैं रोज पतंग छत पर उड़ाता हूँ, पहले क्या लिखा हमने, क्वेश्चन मार्क या do does, सहायक क्रिया पहले लिखना है, उसके बाद सब्जेक्ट लिखा, फिर फ्लाई वर्ब लिखा, फिर काइट ऑब्जेक्ट लिखा, फिर ऑन the roof मतलब अदर वर्ड हो गया।
तो इस तरह से हमने क्या इंटरोगेटिव का फर्स्ट नियम देखा। कल हम पढ़ाएंगे इंटरोगेटिव का सेकंड नियम। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।